मात्र घर के दो सामान से ही आप अपने बालों को काला कर सकते हैं। दोस्तों, उम्र से पहले ही हमारे बाल सफ़ेद होने लगते हैं, लेकिन आप बाहर के प्रोडक्ट लगाने से डरते हो कि कहीं बार-बार ना लगाना पड़े। इसीलिए घर का एक ऐसा उपाय लेकर आया हूँ जो कि मात्र आप इसको घर में एक बार लगाओगे तो ये आपके बाल हमेशा हमेशा के लिए काला कर देगा और आपके बाल खराब भी नहीं होंगे, यानी कि आपको अच्छा खासा ये रिजल्ट देने वाला है। तो कैसे तैयार होने वाला है आज के इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूँ, और इससे आपको एक नहीं पूरे दो दो फायदे मिलने वाले हैं। ये आपके बाल को ही काला नहीं करेगा बल्कि आपके बालों में शाइनिंग भी लाएगा। तो चलिए इसको कैसे तैयार करना है दोस्तों, सबसे पहले आपको हल्दी ले लेना है, उसके बाद आपको ले लेना है आंवला का पाउडर। और आप लोगों को पता ही होगा कि हल्दी हमारे लिए कितना ज़रूरी है। हल्दी को हम अपने फेस पे भी अप्लाई करते हैं, लेकिन पहले क्या आपको पता था ये बात है कि हल्दी को हम सर पे भी लगा सकते हैं। लेकिन हल्दी को कुछ इस तरीके से भूनने के बाद आप अपने सर पे भी बड़ी ही आसानी से लगा सकते हैं, जिसका रिजल्ट आपको काफ़ी अमेजिंग देखने को मिलेगा। तो दोस्तों किस तरीके से आपको अप्लाई करना है आज हम इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। सबसे पहले हम हल्दी को भूनें और फिर उसके बाद आंवला पाउडर भी डालें। दोस्तों हल्दी हमारे लिए जितना ज़रूरी है उससे कई ज़्यादा ज़रूरी हमारे लिए आंवला है। दोस्तों आंवला नहीं है तो उसके जगह पे हमने पाउडर को डाल लिया और उसको भी हल्दी के साथ अच्छी तरीके से मिलाएंगे। दोस्तों सबसे पहले तो आपको पता ही था कि हल्दी हमारे खाने के लिए ही है, लेकिन दूसरी बार जब आपको पता चला हल्दी हमारे फेस के लिए भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, लेकिन तीसरी बार में आपको पता चला दोस्तों हल्दी हमारे बालों के लिए भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों इससे पहले आपको पता था कि हल्दी को कुछ इस तरीके से आप अपने बालों पे भी लगा सकते हैं और आपके बाल इतने शाइनिंग करने लगेंगे, और आपके बाल अगर सफ़ेद हैं तो वो जल्दी से जल्दी काला भी होगा। दोस्तों अक्सर आपने देखा होगा कि कम उम्र के बच्चे के भी बाल सफ़ेद हो जाते हैं, लेकिन वो बाहर के प्रोडक्ट लगाने से डरते हैं। लेकिन दोस्तों अब आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, मात्र आप हल्दी और आंवला पाउडर की मदद से आप अपने बालों को काला कर सकते हैं। दोस्तों जिस तरीके से ये आपके आंखों के सामने काला हुआ है हल्दी, उसी तरीके से आपके बालों को भी हमेशा हमेशा के लिए काला कर देगा। और काला ही नहीं बल्कि शाइनिंग भी आपके बालों में लाएगा, जिससे आपके चेहरों पे एक निखार सी आएगी। और दोस्तों जैसे ही आप इसको भूनते जाओगे ये थोड़ा सा कोयले की आकार लेता जाएगा, लेकिन दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको देखना है, कुछ इस तरीके से आपको फिर भी भूनते रहना है, जब तक ये काला ना हो जाए तब तक इसको भूनते रहना। अब ये देख सकते हैं दोस्तों थोड़ा सा और इसको भूनने की जरूरत है, जिससे और ज़्यादा काला हो सके, जिससे ये हमें अच्छा से अच्छा रिजल्ट दे सके। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से हमने गैस के फ्लेम को बंद कर दिया। आप देख सकते हैं दोस्तों अभी भी इसमें आग दिख रहा है, लेकिन दोस्तों आपको क्या करना है, इसको तब भी भूनते रहना है, जिससे इसके छोटे-छोटे बिल्कुल कण हो जाए, बिल्कुल ये आटा की तरह बारीकी तरीके से हो जाए। तो कुछ इस तरीके से हमें भूनना है दोस्तों। और जैसे जैसे आप भूनते जाओगे इसके आग थोड़े से ख़त्म होते नजर आएंगे और ये जो कोयले का आकार लिया है वो भी ख़त्म होता हुआ नजर आएगा।
लेकिन दोस्तों आपको इसको मिलाते रहना है। अब देख सकते हैं दोस्तों ये पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। अब आपको क्या करना है दोस्तों, इसे किसी प्लेट में आपको निकाल लेना है। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा और आपको इसको भूनना है, जिससे भूनने के बाद कुछ इस तरीके से हो जाएगा। उसके बाद आपको प्लेट में निकाल लेना है। और आप देख सकते हैं दोस्तों ये पूरा आटे की तरह हो चुका है। अब ये पूरा हमारे लिए फ़ायदेमंद होगा। अब दोस्तों इसके अंदर आपको क्या करना है दोस्तों, आपको एक और चीज़ मिलानी है। चलिए आपको मैं बताता हूँ अगले स्टेप में क्या करना है। सबसे पहले हमने तवे से इसको निकाल लिया है। अब ये देख सकते हैं दोस्तों कितनी बारीकी तरीके से आटे की तरह हो चुका है। अब इसके निकालने के बाद इसमें दोस्तों आपको क्या करना है, इसके अंदर आपको तेल को अप्लाई करना है। लेकिन दोस्तों तेल वो होना चाहिए जो कि बादाम का तेल हो या फिर नारियल का तेल हो। तो दोस्तों सबसे पहले हमने नारियल का तेल ले लिया और इसके अंदर हम अप्लाई कर देंगे। दोस्तों इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं मिलाना है। अगर आपके पास नारियल का तेल है तो नारियल का तेल आप इसमें मिला सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास बादाम का तेल हो तो आप बादाम का तेल भी आप इसके अंदर मिला सकते हैं। अब ये देख सकते हैं दोस्तों इसके अंदर एक चमक सा आ चुका है। जिस तरीके से चमक आप देख रहे हो इसमें, उसी तरीके से आपके बालों में भी चमक आने वाला है। उसके बाद हमने दोस्तों इसके अंदर थोड़े से बादाम के तेल भी मिला दिए हैं। अब ये प्रोडक्ट हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा दोस्तों। इसके अंदर नारियल का तेल और बादाम का तेल भी मिल चुका है, जो कि हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। और रिजल्ट देखोगे दोस्तों वो काफ़ी कमाल का होने वाला है। अब ये पूरी तरीके से मिक्स हो चुका है। अब इसको हम अपने बालों पे अप्लाई करने वाले हैं। ये देखिए दोस्तों कितना बढ़िया बनकर तैयार हुआ है। चलिए दोस्तों अब इसको बालों पे अप्लाई करते हैं। और जैसे जैसे आप अप्लाई करोगे दोस्तों अभी से ही हमारे बालों में शाइनिंग आना शुरू हो जाएगा। लेकिन दोस्तों इसको लगाने के बाद करीबन आपको पंद्रह मिनट तक छोड़ना होगा। पंद्रह मिनट के बाद जब आप अपने बालों को वॉश करोगे तो काफ़ी अच्छा खासा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आपको ये टिप्स एंड ट्रिक्स कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप अपने तरफ से लाइक भी जरूर।